पिछले दिनों अमेरिका की संसद की स्पीकर Nancy Pelosi विदेश यात्रा के लिए Taiwan के दौरे पर जाती हैं। ये 25 साल में पहली बार था जब अमेरिका की ओर से कोई बड़ा पॉलिटिशियन Taiwan गया। इस दौरे की खबर आते ही चीन, जो कि Taiwan को अपना हिस्सा मानता है, उसने सीधे तौर पर अमेरिका को आगाह किया कि नैन्सी Taiwan ना जाए, वे इस दौरे को रद्द कर दे। यहाँ तक कि अमेरिका को चेतावनी भी दे डाली कि इसके परिणाम ठीक नहीं होंगे। लेकिन Nancy Pelosi Taiwan गई। उनके जाने के बाद से ही Taiwan की सीमा पर China की ओर से लगातार मिसाइलें दागना शुरू हो गया। अब सवाल उठता है कि Taiwan में एक विदेश मंत्री के आने मात्र से चीन इतना परेशान क्यों है? चीन को Taiwan से क्या खतरा है और इन सबका भारत से क्या कनेक्शन है? सब कुछ समझेंगे आज की इस वीडियो में एकदम आसान भाषा में। चीन Taiwan विवाद को समझने से पहले आपको Taiwan और China के संबंधों को समझना होगा। Taiwan और China के रिलेशन 1600 से 1700 सेंचुरी के बीच व्यापार के लिए शुरू हुए। धीरे धीरे चीन से आए लोग यहाँ बसने लगे और कुछ समय बाद Taiwan पर चीन का कब्जा हो गया। इसके बाद जापान, जिसे उस दौर में काफी आक्रामक या एग्रेसिव देश माना जाता था, उसने चीन पर हमला किया और China के कुछ तटीय क्षेत्र और पूरे Taiwan को अपने कब्जे में कर लिया, यानी कि Taiwan पर अब जापान का शासन था। लेकिन वर्ल्ड वॉर टू के अंत में अमेरिका ने जापान पर परमाणु बम से हमला कर दिया। परमाणु बम की भीषण तबाही को देखते हुए जापान ने हार मान ली। इसके बाद Taiwan दोबारा जापान से आजाद होकर China में शामिल हो गया। अब इन सबके बीच China में क्या चल रहा था? China में इस समय दो विचारधाराओं की पार्टी आपस में झगड़ रही थी। किसी भी देश में जब अलग-अलग विचारधारा रखने वाले लोग आपस में झगड़ने लगते हैं तो इस स्थिति को गृह युद्ध कहा जाता है। इस गृह युद्ध में कुल दो पार्टियां शामिल थी, जिनमें से पहली नेशनलिस्ट पार्टी थी और दूसरी कम्युनिस्ट पार्टी थी। नेशनलिस्ट पार्टी की विचारधारा लोकतांत्रिक थी, जैसा कि आज भारत और अमेरिका में भी देखने को मिलता है। जनता तय करती है कि शासन कौन करेगा। वहीं कम्युनिस्ट पार्टी की विचारधारा इसके ठीक उलट एक ऐसी शासन में थी जिसके शासक के हाथ में पूरी सत्ता होती है, जैसा कि रूस और नॉर्थ कोरिया में देखने को हमें मिलता है। नेशनलिस्ट पार्टी के लीडर शांग कई शेक थे, वहीं दूसरी तरफ कम्युनिस्ट पार्टी को माओ जेदांग लीड कर रहे थे। इन दोनों पार्टियों के बीच लड़ाइयां 1924 से 1950 तक चली। आखिर में China पर माओ की कम्युनिस्ट पार्टी का पूरी तरह से अपना कब्जा हो गया। दरअसल साल 1945 में जापान के अमेरिका से हारने के बाद से ही माओ के लोगों ने शांग कई शेक यानी कि नेशनलिस्ट विचारधारा रखने वाले लोगों को चीन से भगाने का प्रयास जारी रखा। लगभग तीन साल के अंदर कम्युनिस्ट पार्टी ने China में पंचानवे फीसदी भाग में अपना कब्जा जमा लिया और इसी के साथ उन्नीस सौ उनचास में कम्युनिस्ट पार्टी ने China को एक कम्युनिस्ट देश घोषित कर दिया और आज भी China में इसी पार्टी का शासन है।
फिर नेशनलिस्ट पार्टी का क्या हुआ? हार का सामना कर रहे शांग कई शेख अपने ही तरह की विचारधारा रखने वाले 20 लाख लोगों को एक साथ लेकर फार्मोसा नाम के द्वीप में चले गए और बाद में इसी द्वीप को Taiwan के नाम से जाना गया। तो अभी आप जिस Taiwan को जानते हैं वो उन्नीस सौ उनचास में ऑफिशियली चीन से अलग हुआ था, क्योंकि China एक कम्युनिस्ट देश बन चुका था। वहीं शांग कई शेख Taiwan में आकर बस गया और उसे एक लोकतांत्रिक देश बनाया गया। शांग कई शेक यही नहीं रुके, उन्होंने Taiwan को ही असली China घोषित कर लिया और खुद को रिपब्लिक ऑफ China बताया। उधर China वाले भी खुद को पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China बताने लगे। दोनों ही अपने आप को असली साबित करने में लगे हुए थे। जैसे भारत में पुश्तैनी दुकान चला रहे दो भाई आपस में लड़कर अगल-बगल की दुकान खोल लेते हैं और दोनों ही खुद को मैं असली मैं असली करने लगते हैं। चीन और Taiwan के बीच भी कुछ ऐसा ही हुआ था। मजे की बात तो ये है कि यूएन भी Taiwan वाले चीन को असली चीन मानता था, लेकिन 1971 में ये खिताब उससे छीन लिया गया, क्योंकि इस साल चीन ने यूएन में अपनी सीट पक्की कर ली और इसी के साथ उसने अमेरिका से भी अपने संबंध अच्छे करने की ओर पहल की। हमेशा से ही अमेरिका चीन और Taiwan के बीच काफी अहम भूमिका निभाता रहा है। दूसरे विश्व युद्ध से साल उन्नीस सौ उनासी तक अमेरिका और Taiwan दोनों ही देशों के संबंध काफी अच्छे थे। इसके बाद साल उन्नीस सौ उनासी में अमेरिका ने चीन से दोस्ती कर ली और Taiwan से मुंह फेर लिया। इसी के साथ China की वन China पॉलिसी अपना ली। अब ये China की वन China पॉलिसी को भी समझ लेते हैं। वन China पॉलिसी के मुताबिक चीन नाम का एक ही राष्ट्र है और Taiwan अलग देश नहीं बल्कि उसी का एक भाग है। यहाँ तक कि हमारा देश भारत भी इस थ्योरी पर विश्वास करता है व्यापारिक कारणों के चलते। इसके जवाब में उसी साल अमेरिका ने Taiwan रिलेशन एक्ट पास किया, जिसके तहत तय किया गया कि अमेरिका Taiwan को सैन्य हथियार सप्लाई करेगा और अगर चीन Taiwan पर किसी भी तरह का हमला करता है तो अमेरिका उसकी मदद करेगा। इसका मतलब अमेरिका अपने रिलेशन चीन और Taiwan दोनों देशों से ही बैलेंस रखना चाहता है। इसी बीच चीन ने Taiwan को वन कंट्री टू सिस्टम का प्रपोजल रखा, जिसके तहत Taiwan को अपना शासन चलाने का अधिकार होगा, अपनी सेना रखने का भी अधिकार होगा, लेकिन Taiwan को China के अंडर काम करना होगा और Taiwan ने इस प्रपोजल से इनकार कर दिया। आज तक Taiwan अपनी पहचान के लिए संघर्ष करता नजर आता है। China भी हमेशा Taiwan की सीमा पर मिसाइलें गिराकर अपनी नाराजगी या सेना का बल दिखाता रहता है। China अपनी आर्मी पर भी Taiwan के कई गुना ज्यादा पैसे खर्च करता है। उधर चीन की बढ़ती ताकत को देख चीन के विरोधी देश जैसे कि अमेरिका और कुछ यूरोपीय देश Taiwan से सीधे बातचीत और व्यापार रखने की कोशिश करने लगे। चीन चाहता है कि अगर किसी देश को Taiwan से व्यापार करना है तो उसे पहले China से बात करनी होगी, लेकिन चीन के विरोधी देश इसे नहीं मानते और Taiwan से सीधा व्यापार रखना चाहते हैं। इसी के साथ अमेरिका खुद अपने हथियार के साथ Taiwan को कई मौके पर सुरक्षा भी देता रहा है। अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति जो बाइडन ने भी Taiwan को मदद देने की बात की थी।
बदले में चीन Taiwan पर समय समय पर बैन लगाता रहा है। ये अजीब ही बात है कि जब China Taiwan को अपना ही देश मानता है तो अपने ही देश पर पाबंदी क्यों? अब ताज़ा मामले की बात करें तो अमेरिका की Nancy Pelosi सीधे Taiwan से बातचीत करने गई। Taiwan और अमेरिका के बेहतर रिश्तों को देख चीन परेशान है और बताया जा रहा है कि अमेरिका के राष्ट्रपति इस दौरे के सख्त खिलाफ थे, लेकिन China ने सवाल उन पर भी उठाया कि राष्ट्रपति होने के नाते उनका ये फर्ज बनता है कि आप उन्हें रोकें। Taiwan के लोग और उनके राष्ट्रपति अपनी पहचान पाने की लड़ाई कई सालों से लड़ रहे हैं। Taiwan भी भारत की तरह शांत और एक लोकतांत्रिक देश है, जहां के लोगों की आमदनी, उनकी विकास दर और अन्य देशों की तुलना में काफी अच्छी स्थिति में है। Taiwan अपनी टेक्नोलॉजी के लिए दुनिया में काफी आगे माना जाता है। इसका श्रेय आप वहां के राजनेताओं को दे सकते हैं। अंत में सवाल वही है कि क्या Taiwan पर हमले होने के बाद अमेरिका Taiwan को बचाने के लिए कभी सामने आएगा? अगर China ने Taiwan को हथियाने की कोशिश की तो क्या बस वो वहीं रुकेगा? क्योंकि उसके सीमा विवाद तो कई देशों के साथ है, जिसमें से भारत भी एक है। इसी तरह की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए The News15.